नमस्कार व्यूअर्स, पलकों की छाँव सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब एक तरफ तो यहां पर सुमन ले लेती है, अंशुमन से दूर होने का फैसला सोच रही होती है। अगर ये बच्ची अंशुमन जी और संध्या के पास रहेगी तो फिर सौरभ इस बच्ची पर अपना हक नहीं जता पाएगा और इस बच्ची के लिए वो अपनी ज़िंदगी, अपने रिश्ते नाते सब कुछ तोड़ लेती है, ज़िंदगी दाव पर लगा चुकी होती है। तो वहाँ पर अब वो पूरी तरह टूट भी चुकी होती है, सोच रही होती है कि मेरा ये फैसला बेशक मेरे लिए कैसा भी साबित हो, लेकिन मैं इस बच्चे के साथ कभी भी कुछ भी गलत नहीं होने दे सकती हूँ। तो यहाँ पर अब संध्या करने वाली सारी हदें पार, जहाँ पर परिवार के सामने ऐसा दिखावा करेगी कि वो इस बच्चे से बहुत ज़्यादा प्यार करती है, लेकिन जब वो अकेले में होती है तो उसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करती है, लेकिन परिवार के सामने हर वक्त दिखावा करती रहती है। जहाँ पर सुमन को पता चल जाता है कि संध्या इस बच्ची को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही है, बस वो दिखावा कर रही है परिवार के सामने, तो वहाँ पर वो संध्या को समझाने की कोशिश करेगी। लेकिन अब संध्या खेलने वाली बहुत बड़ा खेल, जहां पर जल्द से जल्द सुमन को इस घर से निकालने की कई सारी साजिश रचते हुए नजर आएगी और आंचल भी देने वाली उसका साथ है। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या सुमन समय रहते कर पाएगी संध्या का परिवार के सामने पर्दाफाश, क्या सुरभि सुनाएगी फैसला कि इस घर से सुमन नहीं बल्कि जाएगी संध्या बाहर।